हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, मार्केट ने आपको आज एक झलक दिखा दी है जो भयानक गिरावट आपको देखने को मिली है। तो अब यहाँ पे जो सवाल ये उठता है कि क्या ये क्रैश की शुरुआत है या फिर बड़ी गिरावट आना अभी भी बाकी है, या फिर मार्केट सपोर्ट लेवल पे पहुंच चुका है, या फिर अगला सपोर्ट लेवल कहां पे बनने वाला है। काफी यहाँ पे सवाल उठते हैं। तो आइए इस वीडियो में सारी चीजों का हम डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा और सारे लेवल्स को समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे आज आपको गिरावट देखने को मिली, लेकिन अगर आप पिछले कुछ टाइम का देखोगे, यानी कि पिछले कुछ घंटों में जाओगे, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो बड़ी तेजी के साथ गिरावट आई है एज कंपेयर टू पूरे दिन के कंपैरेटिवली अपने लास्ट टाइम में मार्केट ने बड़ी तेजी से गिरावट दिखाई हुई। यानी कि यहां से हमें एक बात तो पता चलती है कि लास्ट में सेलर्स हावी होते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं साफ साफ, जिन्होंने मार्केट को नीचे की तरफ पुश किया है। अगर आप इसे वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके जाएंगे, यहाँ पे मैं आपको ये भी इंटरेस्टिंग चीज समझाऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे आता हूं। अगर आप देखेंगे ये साफ साफ आपको देखने को मिल रहा है सेलर्स आपको कितने अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ बड़ी तेजी से मार्केट को नीचे की तरफ पुश करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन हमारा एक इंटरेस्टिंग सपोर्ट लेवल भी यहाँ पे बनने वाला है जो कि 16,800 पे, इसका भी डिस्कशन करेंगे। अब फिर वापस वहीं पे आते हैं। बस मैं यहाँ पे आपको कैंडल दिखाना चाह रहा था, इसका डिस्कशन हम थोड़ी सी देर में करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं कि लास्ट टाइम में हमें सेलर्स हावी होते हुए दिखाई दी, यानी कि यहां से हमें एक इंडिकेशन मिलता है कि नेगेटिव मोमेंटम कंटिन्यू रहने की पॉसिबिलिटी है। लेकिन मार्केट का कहीं सपोर्ट लेवल भी है, उस सपोर्ट लेवल पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है वो भी एक इंटरेस्टिंग लेवल है, उस चीज का भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज और दिखा दूं। अगर आप देखेंगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने एक चीज ड्रॉ करके रखी है। मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं। ट्रायंगल वाले पैटर्न आपको बताए गए हैं, ट्रेंड लाइन से मिलकर बने हुए पैटर्न आपको बताए गए हैं और पहला लाइन से मिलकर बने हुए पैटर्न आपको बताए गए हैं। यहाँ पे आप साफ-साफ देख पा रहे होंगे कि हमें कौन सा पैटर्न नजर आ रहा है। हमें यहाँ पे ये वाला पैटर्न नजर आ रहा है। ऊपर की तरफ आप देखेंगे, ऊपर की तरफ आपको साफ-साफ रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, नीचे की तरफ आपको साफ-साफ सपोर्ट दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस सपोर्ट का हमें ब्रेकडाउन भी मिला है। तो यहाँ पे एक बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी आपको मार्केट में दिखाई दी है। किस किसने इस पैटर्न को देख लिया था, पहचान लिया था, वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा। अब काफी लोग सोचेंगे कि इतने पीछे तक कौन देखेगा। देखो, एनालिसिस इसे ही कहते हैं कि आप मार्केट को किस नजर से ऑब्जर्व करते हो या किस तरीके से अपने लिए अपॉर्चुनिटी निकाल के लाते हो, क्योंकि ये बहुत मायने रखता है आपके लिए। इसलिए मैं कहता हूं कि एनालिसिस को एंड तक देखा करो और सारी चीजों को समझने की कोशिश करा करो। और फिर सिर्फ इतना काम नहीं होता कि आपने वीडियो देख ली तो बात खत्म।
नहीं, आपको मार्केट में जाना है, चार्ट खोलना है, कम से कम आपके 10 चार्ट आपको हर रोज देखने चाहिए, कम से कम 10 चार्ट की आपको हर रोज प्रैक्टिस करना चाहिए अगर आप मार्केट में कुछ करना चाहते हैं। इसे जूम करके देखो, जूम आउट करके देखो, जूम इन करके देखो, सारी चीजें करके देखो और फिर देखो आपको मार्केट में क्या ऑब्जर्वेशन दिखाई देता है। इन सारी चीजों को आपको समझना है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, हमें मार्केट की एक रेंज पता चल रही थी, साफ-साफ रेजिस्टेंस के बारे में पता चल रहा था, साफ-साफ सपोर्ट के बारे में चल रहा था। सपोर्ट का मिला ब्रेकडाउन, एक बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी हमें यहाँ पे देखने को मिली। अब ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए खत्म हो चुकी है, सीधे सीधे आप एक तरीके से कह सकते हैं ये आपके लिए कल के लिए वैलिड नहीं रहेगी। बस इसे दिखाने का पर्पज सिर्फ इतना था कि आपको अपॉर्चुनिटी किस तरीके से फाइंड आउट करनी होती है, या फिर यहाँ से आप एक कंफर्मेशन भी लेके चल सकते हैं कि ब्रेकडाउन मिल गया, सेलिंग अपॉर्चुनिटी आपको दिखाई दे रही है। अब आते हैं हम वन डे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे कुछ चीजों को हम ध्यान से समझेंगे, सारी चीजों को ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मार्केट जिस लेवल पे खड़ा हुआ है, पहले भी मार्केट दो दिन तक यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, सारी चीजें आपको दिखाई दे रही है। इन दोनों दिन को देखो। अब मैं दो दिन क्यों कह रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे टाइम फ्रेम वन डे का मैंने सिलेक्ट कर रखा है, यानी कि एक कैंडल पूरे दिन को रिप्रेजेंट कर रही है कि पूरे दिन क्या-क्या हुआ। आगे बताने से पहले मैं आपको कहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल आइए वीडियो पे आते हैं। यहाँ पे हमें ये तो पता चल गया कि मार्केट पहले भी यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है और अभी भी सपोर्ट लेवल पे खड़ा है। सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पे ऑब्जर्व करो, आपको मार्केट ने इस लेवल पे पहले रेजिस्टेंस की तरह भी एक्ट किया है। उससे पहले जाएंगे तो मार्केट पहले भी सपोर्ट ले चुका है। हालांकि मैं ज्यादा पीछे नहीं लेके जा रहा आपको, बस मेरा कहने का पर्पज ये था कि मार्केट अभी भी कहीं भी एक इंटरेस्टिंग लेवल पे खड़ा है, लेकिन इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग लेवल और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए 16,800 है। यहाँ पे मार्केट अभी रिसेंटली भी सपोर्ट लिया है, उससे पहले आप देखेंगे यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह, बेहतरीन रेजिस्टेंस की तरह काम किया है मार्केट ने। उससे पीछे भी, हम ज्यादा पीछे मैं आपको लेके नहीं जाता क्योंकि मेन पर्पज जो मैं समझाना चाहता हूं उसकी तरफ ज्यादा फोकस कर लेते हैं। ये तो आप बाद में भी चार्ट को जूम इन और जूम आउट करके देख सकते हैं। फिलहाल मैं क्या समझा रहा हूं, अगर नेगेटिव मोमेंटम आया तो हमारे लिए एक इंटरेस्टिंग लेवल हो जाएगा 16,800, किस रूप में, एज ए सपोर्ट। लेकिन जिस हिसाब से आज हमें गिरावट देखने को मिली है, अगर ऐसी ही गिरावट कल भी बरकरार रही तो डेफिनेटली 16,800 का आपको ब्रेकडाउन मिल जाएगा। और अगर ब्रेकडाउन मिल गया तो यहां पे दो बातें रहेगी। पहली चीज, वैसे मैं आपके साथ कल भी डिस्कस करूंगा क्योंकि ये एक इंटरेस्टिंग लेवल है, अगर मार्केट इसके नीचे सस्टेन कर पाया तो आपको निफ्टी 50 में और भी ज्यादा नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा, या फिर आप सीधे शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि ये जो क्रैश मार्केट में चल रहा है ये कंटिन्यू रह सकता है। कंडीशन क्या रहेगी, 16,800 का अगर आपको ब्रेकडाउन मिलता है, इस केस में अगला जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बनेगा ये 16,400 आपको बनता हुआ दिखाई देगा। अब ऊपर की तरफ भी एक झलक देखते हैं।
यहाँ पे मैंने आपको बताया था 17,200 का हमें ब्रेकआउट दे दिया था मार्केट ने, लेकिन फिर भी मैंने आपको कहा था 17,200 एक इंटरेस्टिंग लेवल है, ये डिसाइड करने वाला लेवल है। अगर इससे ऊपर प्राइस सस्टेन कर पाया तभी हम एक पॉजिटिव मोमेंटम की उम्मीद करेंगे। अगर इसका आपको ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको यहाँ पे नेगेटिव मोमेंटम कंटिन्यू होता हुआ दिखाई देगा। यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है, समझ में आ रही है ना मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन हमें मिल चुका है, तो अगर पॉजिटिव मोमेंटम आया तो हमारे लिए ये एक मजबूत रेजिस्टेंस की तरह आपको एक्ट करता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं पहले भी मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर चुका है, ब्रेकआउट देने के बाद सपोर्ट की तरह एक्ट कर चुका है। यहाँ पे भी देखो सपोर्ट और ये सपोर्ट, एज ए सपोर्ट और एज ए रेजिस्टेंस इस लेवल ने काफी इंटरेस्टिंग मोमेंटम मार्केट में दिखाया है और काफी इंटरेस्टिंग दिखाई दिया है ये एज ए सपोर्ट और एज ए रेजिस्टेंस। तो अब हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने दो लेवल आपके साथ डिस्कस किए। और एक बात और यहाँ पे मैं बता दूं, 17,200 का ब्रेकआउट होना थोड़ा जरूरी हो जाता है अगर हम पॉजिटिव मोमेंटम या ये nifty 50 में एक नया हाई देखना चाहते हैं तो 17,200 का हमें ब्रेकआउट मिलना चाहिए, प्राइस भी ऊपर सस्टेन होना चाहिए, तभी हम ये सिचुएशन देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक तो रेजिस्टेंस रहेगा आपका 17,200 और अगर ब्रेकडाउन आया तो 16,800 आपके लिए सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं प्राइस एक्शन की मदद से हमें कहां पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है, कहां पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,100 पे नजर आ रहा है। इस लेवल पे भी ध्यान से समझो। आज के दिन भी अगर आप इलेवेंथ को फोकस करोगे, आज भी मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट दिखाया, इवन इसके पास साइडवेज मोमेंटम भी दिया, फिर इसका ब्रेकडाउन देने के बाद इसी लेवल पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह भी एक्ट करता हुआ नजर आया, क्योंकि मैंने आपको समझाया हुआ है अगर कोई सपोर्ट जोन है ब्रेकडाउन मिलता है तो वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। तो अगर पॉजिटिव मोमेंटम आया, पहला रेजिस्टेंस 17,100 ही रहने वाला है, उससे पहले भी ये सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ आपको दिखाई दे चुका है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है, अगला जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,200 का नजर आ रहा है। देखो मैं आपको हमेशा कहता हूं कि जो इंपॉर्टेंट लेवल होते हैं वे मैं आपके साथ पहले ही डिस्कस कर देता हूं, क्योंकि वे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। 17,200 का हम डिस्कशन कर चुके हैं, यहाँ पे मैं दोबारा नहीं कर रहा, और 16,800 का भी हम डिस्कशन कर चुके, जब सपोर्ट की बात आएगी इसका भी डिस्कशन नहीं करेंगे। यहाँ पे आप दूसरे डिस्कशन करते हैं, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 16,900 पे हमें पहला सपोर्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप 3 अक्टूबर को भी देख सकते हैं मार्केट सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया, उससे पहले सितंबर में भी देख सकते हैं मार्केट सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह आपको यहाँ पे एक्ट करता हुआ दिखाई दिया है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है, अगला सपोर्ट 16,800 पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 28, 29, और इवन 30 को भी मार्केट ने एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल दिखाया था। और मैं आपको बार बार समझा रहा हूं कि 16,800 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लिए आपको काम करता हुआ दिखाई देगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया और प्राइस नीचे सस्टेन कर गया तो ये नेगेटिव मोमेंटम, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि थोड़े टाइम के लिए जो आपको एक क्रैश मिल रहा है ये कंटिन्यू रह सकता है। अब उससे आगे कौन सा सपोर्ट लेवल बनेगा वो हम तभी डिस्कस करेंगे जब हमें 16,800 का ब्रेकडाउन मिल जाएगा। फिलहाल हमारे लिए इसी पे ध्यान देने वाली बात रहेगी। अब मैं आपको लेके चलता हूं नो ट्रेडिंग जोन की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर वाली लाइन की बात करेंगे 17,037, यहाँ पे ध्यान से समझो ये 28 का डे हाई है, साथ ही साथ 29 का डे हाई है वो भी इसी जोन में है, तो इसलिए ये लेवल काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। इवन यहाँ पे और भी आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो आपको 28 और 29 दोनों के डे हाई का ब्रेकआउट मिलेगा, तो आपके लिए यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी काम करेगी। वहीं पे बात करें नीचे वाला लाइन की 16,950 की है, जो कि आप देखेंगे इलेवेंथ का डे लो भी है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो आपके लिए डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी काम करेगी। तो आपको ध्यान क्या रखना है, अगर मार्केट इसी जोन में दिखाई देता है तो आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी है, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना है। अगर मिलता है इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन किया तो आपको मिलेगी बाइंग अपॉर्चुनिटीज, वहीं पे अगर मिलता है इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन किया तो आपको मिलेगी सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। अब ऊपर की तरफ क्या लेवल रहेंगे, नीचे की तरफ क्या लेवल रहेंगे, पिवट पॉइंट पे भी एक बार नजर डाल लेते हैं। अगर nifty 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने के लिए मिलता है, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,062 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिल जाता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 17,113 पे दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिल जाता है जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 17,195 पे दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें nifty 50 में अगर आपको देखने को मिलता है एक नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो है पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 16,853 पे नजर आ रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल जाता है जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 16,792 पे नजर आ रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिल जाता है जो हमें तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये 16,737 पे आपको तीसरा सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 13 अक्टूबर की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 17,100 पे आप देखेंगे 70.4 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है फिर आप देखेंगे 17,200, जहां पे आपको 93.8 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करेंगे सपोर्ट की तो सपोर्ट कहां नजर आ रहा है 16,900 पे आपको एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 31.5 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है अगला सपोर्ट 16,800 पे, जहां पे आपको 42.5 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। तो उम्मीद है आप इन लेवल्स को ध्यान में रखेंगे। जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.